Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप सबको toran patti design बनाना बताऊंगी जो बहुत ही इजी है फ्रेंड्स। अगर थोड़ा बहुत क्रोशिया चलाना आप जानते हैं तो आप इस डिज़ाइन को ज़रूर बना सकते हैं और वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको अच्छे से डिज़ाइन बनाना आ जाए फ्रेंड्स। और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। अभी तक मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, तोरन पट्टी बनाना शुरू करते हैं। तोरन पट्टी बनाने के लिए हमने देखिए टू कलर का उलन लिया हुआ है और ये सब टू प्लाई में है। क्रोशिया देखिए यहाँ पे मैंने टू एम एम का लिया है। तो सबसे पहले हम बनाएंगे चैन। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक चैन बनाया है। इसी तरीके से बनाना है, दो, तीन और यहाँ पे देखिए चार, चार चैन से बना के दो राउंड धागा हम क्रोशिया में लपेटेंगे। और यहाँ पे देखिए जो नीचे इसका फर्स्ट वाला फंदा था उसी में से हम धागा निकालेंगे और दो दो फंदा इसको हम बंद करते हुए इसको बना लेंगे। एक साइड का ट्रिपल क्रोशिया है, ये देखिए बन गया। अब इसके आगे हमें एक चेन बनाना है। ऐसे एक चेन लेके फिर देखिए बीच में जो जगह रहता है यहाँ पे इसके अंदर से हम धागा निकालेंगे और इसको बंद करेंगे। बंद करके जो धागा रहेगा क्रोशिया में रखेंगे और फिर उसी तरीके से मैं यहाँ पे डाल के धागा निकालते हुए इसको हम बंद करेंगे और जो धागा रहेगा उसे क्रोशिया में रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से धागा निकाल के और बंद करके धागा क्रोशिया में रखना है। तो चार धागा हमने क्रोशिया में रख लिया है और यहाँ पे देखिए पाँच, छः और यहाँ पे देखिए लास्ट का है ये सात। तो इसके अंदर हमने सात धागा ये देखिए निकाला है, क्रोशिया में सात धागा है। अब इसको बंद करना है तो पहले यहाँ पे एक चैन बनाएंगे ऐसे देखिए, और इसके अंदर एक एक धागा रख के बंद करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से एक धागा रख के इसको बंद करना है और ज़्यादा टाइट नहीं बंद करना है, इसको थोड़ा सा ढीला ही बंद करना है। तो देखिए इसी तरीके से इसको बंद कर लेना है लास्ट तक। ये देखिए यहाँ पे बन गया। और इसके आगे हम बनाएंगे चैन, एक, दो और यहाँ पे तीन, तीन चैन से बना के फिर देखिए हम दो राउंड धागा इसे लपेटेंगे और इसका देखिए यहाँ इसके अंदर से फिर हम धागा निकाल के और दो दो फंदा इसको बंद करेंगे। अब इसके आगे हमें बनाना है एक चैन। अब इसको हम पलटेंगे। अब इसके दूसरे साइड हमें बनाना है तो इसको पलट लेना है। अब यहाँ से देखिए उसी तरीके से इसके अंदर धागा हम निकालते हुए इसको बंद करेंगे और जो धागा रहेगा उसे क्रोशिया में रखना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसको बंद करते हुए धागे को क्रोशिया में रखना है। तो सात राउंड यहाँ पे हम धागा निकाल के क्रोशिया में रखेंगे। जैसे हमने फर्स्ट वाला बनाया सेम ऐसे ही इसको भी बनाना है। ये देखिए सात राउंड हो गया है धागा। अब जो फर्स्ट वाला देखिए हमने जो बंद किया है, बीच में जगह है, उसके अंदर से हम धागा निकालेंगे। यहाँ से देखिए धागे को निकालना है और पहले इसको हम बंद करेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको बंद करना है। अब इसके आगे हमें एक एक धागा बंद करना है। ये देखिए थोड़ा सा ढीला ही इसको बंद करना है, ज़्यादा टाइट नहीं। एक एक धागा इसके अंदर रख के इसको बंद करना है। तो बहुत ही सिंपल डिजाइन है फ्रेंड्स, आप वीडियो को पूरा देखें ताकि अच्छे से समझ में आए, आप इस डिजाइन को बना सकें। तो लास्ट तक एक एक धागा बंद करना है। अब इसके आगे बनाना है हमें तीन चैन। ये देखिए फिर इसके आगे हम बनाएंगे दो राउंड इसे धागा लेके और बनाएंगे हम ट्रिपल क्रोशिया। यहाँ से धागा निकालना है इसके अंदर से और फिर बनाना है यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया। यहाँ पे बनाएंगे एक चैन। इसको अब पलटना है, जैसे हमने दो डिजाइन बनाया है उसी तरीके से इसको भी बनाना है। तो यहाँ पे मैं इसको पलट ले रही हूँ। अब देखिए यहाँ से इसके अंदर से धागे को निकालते हुए और इसको बंद करके फिर जो धागा रहेगा उसे क्रोशिया में रखेंगे। तो सात बार ऐसे ही बना लेंगे। तो सात बार ये धागा हमने देखिए निकाल लिया है। अब यहाँ पे देखिए जो दूसरा डिजाइन है इसके अंदर से धागे को पहले हम निकाल के इसको बंद करेंगे। यहाँ से देखिए धागे को निकाल के और यहाँ पे बंद करना है। ये देखिए अब इसके आगे हमें बनाना है एक एक फंदे को बंद करना है। जो धागा है इसको एक एक करके बंद करेंगे। लास्ट तक इसको ऐसे ही बना लेना है। और इसके आगे फिर बनाएंगे हम तीन चैन और एक तरफ रहेगा ट्रिपल क्रोशिया। इसी तरीके से फ्रेंड्स इस डिजाइन को बढ़ाते हुए बनाना है। तो जैसे हमने तीन डिजाइन बना के दिखाया है सेम ऐसे ही इसको बना लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स हमने इस डिजाइन को बना के तैयार कर लिया है और इसकी लंबाई आप अपने दरवाजे के बराबर रखें। अब इसके आगे हम दूसरा धागा लगाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे ऐसे नोट लगाएंगे एक। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से नोट लगाना है। अब यहाँ पे हमें डिजाइन को लेना है। तो यहाँ पे जो हमने देखिए फंदे बनाए थे, सात फंदे हमने बंद किए थे। तो फर्स्ट वाले फंदे में यहाँ पे देखिए क्रोशिया को डाल के और ये जो धागा है यहाँ से निकालेंगे और इसको बंद करते हुए हम तीन चेन बनाएंगे।
तीन चेन बना के फिर देखिए धागा ऐसे लेना है और फिर इसी के फंदे में से हम धागे को निकालेंगे, चैन के बराबर क्रोशिया में लेंगे। तो एक बार देखिए हमने धागा ये निकाला है, ये दो हो गया और ये देखिए तीन, तीन राउंड ऐसे धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे और एक साथ तीन फंदों को बंद कर देना है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बंद करके यहाँ पे हम बनाएंगे एक चैन और ये जो हमने बंद किया है उसी के अंदर उसके फंदे में बनाना है सिंगल क्रोशिया। ये देखिए एक single crochet हमने बनाया और ये देखिए दो, तीन और यहाँ पे देखिए चार, चार single crochet ऐसे बना के और लास्ट में इसको हम बंद कर देंगे स्लिप स्टिचिंग। ये देखिए ऐसे बना लेंगे और फिर धागा ऐसे लेंगे और जो नीचे का देखिए फंदा है नेक्स्ट वाला, नेक्स्ट वाले फंदे में से फिर हम धागे को निकालेंगे। तो तीन राउंड यहाँ पे धागा निकाल लेना है और एक साथ इन फंदों को बंद करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स बंद करके एक चेन बनाएंगे और फिर इसके अंदर हमें बनाना है चार single crochet और यहाँ पे लाके इसको बंद कर देंगे। ये देखिए दो डिजाइन बन गया। फिर उसी तरीके से बनाना है नेक्स्ट वाले फंदे से। तो ऐसे ही हम सभी फंदों में से बना ले रहे हैं और इसमें छः डिजाइन ऐसे ही बनेगा। तो किनारे पे छः डिजाइन रहेगा और बीच में पाँच पाँच बनेगा। तो इसको मैं बना ले रही हूँ। बहुत ही सिंपल डिजाइन है फ्रेंड्स, देखिए बहुत ही आसानी से बन जा रहा है। अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं और आप अपने दोस्तों को भी सिखा सकते हैं ऐसे डिज़ाइन।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें छः डिजाइनें तैयार कर लिया है बना के और इसको ला के देखिए यहाँ पे बंद करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, जहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया ये हमने बनाया है एक तरफ का, उसी में ला के इसको बंद करना है। ये देखिए बंद करके फिर धागे को क्रोशिया में लेके और देखिए जो दूसरा डिजाइन है इसके फर्स्ट वाले फंदे से तीन राउंड यहाँ पे धागा निकालना है और इन फंदों को एक साथ बंद करेंगे। अब यहाँ पे एक चेन बनाएंगे और फिर इसके अंदर हम बनाएंगे चार single crochet और इसी के फंदे में लाके इसको बंद करेंगे। ये देखिए अब धागा फिर लेके नेक्स्ट वाले फंदे से फिर हम तीन राउंड धागा निकालेंगे। तो जैसे हमने फर्स्ट पफ बनाया सेम ऐसे ही इसको भी बनाना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये बन गया और इसी तरीके से बनाना है। तो इसके अंदर पांच पांच डिजाइन बनेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने डिजाइन को बना लिया है, एक साइड का ये बन गया है। अब इसके दूसरे साइड का हम बनाना बताएंगे। तो इसके अंदर देखिए हम यहाँ पे पांच single crochet बनाएंगे। अगर आपका और single crochet यहाँ पे आए तो आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पांच single crochet बना लिया है। अब देखिए जो इसका फर्स्ट वाला ये फंदा है यहाँ पे, तो धागे को इसके अंदर हमें बंद करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब बंद करते हुए तीन चेन बनाएंगे और फिर धागा लेके इसी के फंदे में हम तीन राउंड ऐसे धागा निकालेंगे और इन फंदों को यहाँ पे बंद करना है एक साथ। ये देखिए बंद करके एक चेन बनाएंगे और फिर इसके फंदे में बनाएंगे हम चार single crochet. इसी तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पे बनाना है, ये पफ को तैयार करना है। तो इसके अंदर हम छः पफ तैयार करेंगे क्योंकि हम किनारे पे छः पफ बनाते हैं और बीच में पांच रहता है। अगर आप चाहे तो पांच ही बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने छः पफ तैयार कर लिया है इसके अंदर। अब देखिए इसको लाके बंद करेंगे। ये देखिए इस तरीके से बंद करना है और फिर धागा लेके और यहाँ पे जो दूसरा डिजाइन है इसके फर्स्ट वाले फंदे में पफ बनाएंगे। और देखिए फ्रेंड्स इन फंदों को यहाँ पे एक साथ बंद करना है और एक चेन बना के इसके अंदर हम बनाएंगे चार single crochet. इसी तरीके से पफ को तैयार करना है फ्रेंड्स। तो एक एक फंदे में एक एक पफ बनाना है। तो आगे मैं इसको बना ले रही हूँ दूसरे साइड का भी।
तो यहाँ पे मैंने दूसरे साइड का भी देखिए बना के तैयार कर लिया है और देखने में देखिए बहुत ही प्यारा है। और इसके अंदर फ्रेंड्स आप मोती अगर लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मोती भी लगा लिया है। तो सुई धागे की मदद से आप मोती लगा लीजिए। मोती लगाना बहुत ही सिंपल है। और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है। फिर मिलती हूँ किसी नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.